हेलो एवरीवन, कैसे हैं? फिर एक न्यू वीडियो के साथ। आज जो हम डिस्कस करेंगे, क्या करेंगे कि एग्ज़ाम सेंटर में जाने से पहले हमें क्या क्या मतलब सावधानी या किस तरीके से हमें एग्ज़ाम देने जाना है। आपको एग्ज़ाम सेंटर में जाओगे तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको लेके ही जाना है। एक तो आपका रोल नंबर, ठीक है, रोल नंबर जिसे आप एडमिट कार्ड भी बोलते हो। और सर ये याद होना चाहिए, जो ये एडमिट कार्ड है वो एडमिट कार्ड लेमिनेटेड नहीं होना चाहिए, सिंपल होना चाहिए। जरूरी नहीं है कलर, कुछ बच्चे क्या करते हैं कलर निकाल लेते हैं। आपको बोल रहा हूँ देखो गर्ल्स वगैरह का तो होता ही वो कलरफुल, हर चीज़ में कलर ढूंढते हैं तो वो भी कलर निकाल लेते हैं, उसमें भी कलरफुल निकालो अच्छा रहेगा। नहीं, ब्लैक एंड वाइट लो, सिंपल लो, लैमिनेशन नहीं करवाना। नंबर दो, आपको लेके जाना है आपका I card. Sir I card का मतलब जो sol की साइड से आपको मिला हुआ है आई कार्ड, जो प्रिंट आउट निकाला है, उसको भले ही आप लैमिनेट करवाइए, कलर करवाइए, कार्ड टाइप का पीवीसी कार्ड बनवा सकते हैं। नंबर तीन, आपको क्या लेके जाना है, आपको लेके चलना चाहिए हमेशा फी रिसिप्ट। नंबर चार, आपको क्या लेना है, आपको लेना है आईडी। आईडी सर आईडी क्या है हमारा? आईडी आपका वोटर आईडी हो सकता है, पहचान पत्र हो सकता है, वोटर आईडी और इसके आधार कार्ड हो सकता है, पैन कार्ड, कुछ भी एनीथिंग जिसमें आपका इमेज हो, वो लेके जाना है। ये तो मैंडेटरी है, लेके चलो अपने साथ। इसके साथ साथ सर, और ये तो हो गया हमारा एंट्री लेने का। एंट्री लेने के बाद आप एग्जाम सेंटर में बैठोगे तो आप वहां पे ये सब बताने की चीजें नहीं, आप एक तो पेन लेके जाओगे, पेंसिल, इरेजर जो भी है। मुद्दे की बात है सर, हम वहां पे कैलकुलेटर भी ले जा सकते हैं। अब कैलकुलेटर में पता है क्या होता है, मैं अपनी कहानी बताता हूँ। कैलकुलेटर बच्चे ये बड़े बड़े कैलकुलेटर लेके आएंगे और ऐसा लगेगा कि आज सारा पूरे पेपर में कैलकुलेटर में। सिंपल सा कैलकुलेटर लो भाई, ये रहा सिंपल सा कैलकुलेटर, और इसके अंदर कोई साइंटिफिक वर्ड नहीं होना चाहिए, टैक्स वैक्स कुछ नहीं होना चाहिए, सिंपल सा कैलकुलेटर, ये अलाउड है आपके एग्जाम में, ठीक है। सर कैलकुलेटर कुछ आपके टीचर्स ऐसे आ सकते हैं एग्जाम में, कैलकुलेटर कैलकुलेटर तो अलाउड नहीं है, बोला भाई जाके पूछ के आइए आप अपने सीनियर से, कैलकुलेटर अलाउड है एग्जाम में, ठीक है। चलिए सर ये चीज़ें तो हो गई बेसिक। पेन वगैरह ले जाइए, ब्लैक पेन, ब्लू पेन, दो पेन तो हमेशा ले जाइए, हाईलाइट करिए अच्छे से पेपर को लिखिए।
वो सारी चीज़ें रहता है। दूसरी चीज़ें, बच्चे एग्ज़ाम के अंदर क्या करते हैं, एक मिस्टेक्स के आगे पीछे बात करने में बहुत टाइम ख़राब कर देते हैं, तो वो बिल्कुल भी ना करें। मैं इसके ऊपर भी स्ट्रेटेजी लेके आऊँगा कि कैसे कैसे काम करें, कैसे हम पेपर में अपने सारे टाइम को यूटिलाइज करें, क्योंकि तीन घंटे हैं, तीन घंटे में पाँच क्वेश्चन करना है और आप अगर अंदाज़ा लगाओ तो आधे घंटे चालीस मिनट के आसपास जो भी टाइम मिल रहा है एक क्वेश्चन को मिलेगा। अब घड़ी की भी बात कर रहे हैं, कुछ में चर्चा चल रहा है यार घड़ी ले जाएंगे, घड़ी में सब कुछ तो पढ़ सकते हैं, स्मार्ट वॉच, तो स्मार्ट जो आपका स्मार्ट वॉच है वो अलाउड नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा, smart watch not allowed in the examination centre, clear. आप नॉर्मल एनालॉग वॉच ले जाते हो और वॉच जरूर लेके जाना। अब सबसे बड़ी समस्या, एक चीज़ ध्यान रखना, हम मोबाइल लेके चले जाते हैं, मोबाइल ले गए स्कूल, फर्स्ट टाइम कॉलेज दे रहे हैं जी, सेल्फी ले रहे हैं, सेल्फी ले रहे हैं, वहाँ एफबी पे डालेंगे या फिर इस पे डालेंगे, तो एक ना मोबाइल ना सरदर्दी बन जाएगा। वहाँ पे पता है क्या होता है कॉलेज के अंदर, भाई जो मोबाइल लाए बाहर निकाल के रख दो और बाहर ऐसे फेंक देंगे। आपके इतने महंगे महंगे मोबाइल फ़ोन है, दस हज़ार पंद्रह हज़ार, इतने मुश्किल से आप लोगों ने खरीदा होगा, वो निकाल के बाहर कर देंगे। पता चला आप तो पेपर दे रहे हो, उससे पहले कोई निकला आपका मोबाइल फ़ोन के निकल के, तो वो साफ बोलते थे हमारी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है मोबाइल फ़ोन को लेकर, तो इस बात का ध्यान रखना। तो मोबाइल फ़ोन ना लेके जाएं आप, पहले सेंटर आप देख के आए एग्जाम में और मोबाइल फ़ोन ना लेके जाएं तो वो आपके लिए बेहतर होगा, ठीक है। तो होपफुली आपको क्या-क्या एग्जाम में लेके जाना है और जो भी सेंटर है पहले देख लीजिए, दोस्तों के साथ चक्कर में मत रहिएगा, एग्ज़ाम सेंटर पे टाइम पे पहुंचिए और लास्ट तक एग्ज़ाम दे के निकलिए। अब मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था हिंदी और इंग्लिश में, तो आप कंफर्ट हो गए होगे, बहुत बच्चों को हेल्प भी मिली होगी कि हम एग्ज़ाम इस तरीके से लिख सकते हैं। एग्ज़ाम में अगर नहीं आता आपको समझ में तो अपने नॉलेज के हिसाब से उन चीज़ों को मटेरियलाइज करिए। ये मत सोचिए कि सारी चीज़ें किताबी नॉलेज ही लिखना पड़ता है, क्योंकि हम जीवन में हमें इतना कोचिंग पढ़ लिया हमने, स्कूल के अंदर इतने टेक्निकल, जो मैं खुद रियलाइज़ करता हूँ कि प्रैक्टिकल सब्जेक्ट तक तो ठीक है, बच्चे थ्योरी के भी ट्यूशन पढ़ते हैं, तो उसके अंदर बच्चा भूल जाता है कि रियल लाइफ के अंदर जो चीज़ें होती है वो भी हम बता के लिख सकते हैं। आपसे सिंपल पूछा जाए, जैसे अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि बताइए कोई भी आपका एक क्वेश्चन आ गया, मान लेते हैं कि IT हो गया या आपका ई कॉमर्स किसी में आ गया कि how to create, आप कैसे क्रिएट करोगे अकाउंट ऑन सोशल मीडिया। आपने क्वेश्चन पढ़ा, रटने लग गए, पहले लॉगिन करेंगे, आईडी करेंगे, ये करेंगे, ये चीज़ें क्या है, ये चीज़ें आपकी पढ़ाई नहीं है। नॉर्मल क्वेश्चन पूछा गया, आप लिख दोगे सिंपल, पहले हम एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, जो चीज़ें स्टेप जो आपके माइंड में आता है वो आप हिंदी में या इंग्लिश में लिख सकते हो। तो उस चीज़ का थोड़ा बहुत क्लियरनेस दिखाना है और नीट एंड क्लीन लिखिए आप पेपर में, एकदम ऐसा मत लिखिए कि एग्जामिनर को चक्कर आ जाए आपके राइटिंग को देख के। तो एकदम नीट एंड क्लीन लिखिए, टू द पॉइंट लिखिए। अब एक क्वेश्चन और, सबसे बड़ी बात पेपर में, सर दस नंबर में कितने पेजेस भरने? तो मेरे भाई और जो भी वीडियो देख रहे हैं 10 नंबर के लिए 15 नंबर के लिए ऐसा स्पेसिफिक नहीं होता कि कितने पेजेस भरना है। मैं सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ, अकाउंट्स के अंदर एक ना सेक्शन 52 सबसेक्शन 2 है हमारा, किसका, आपका सिक्योरिटी प्रीमियम यूटिलाइजेशन का, 5 पॉइंट है इसके अंदर। अब 2 नंबर का क्वेश्चन आएंगे तब भी मैं 5 पॉइंट लिखूंगा, 3 नंबर का क्वेश्चन आएगा तब भी 5 लिखूंगा, 15 नंबर का क्वेश्चन आएगा तब भी वही 5 ही पॉइंट हो सकते हैं। तो कुछ चीज़ें ना कॉन्क्रीट है लिखे हुए। तो अब नॉर्मली फिर भी बच्चा बोलता है सर बता तो दो कितने पेजेस लिखे, तो मैं बताऊंगा 5 नंबर के लिए क्वेश्चन को करने के लिए मेरे हिसाब से आ, अब देखो है नहीं वैसा कोई, एक पेज इनफ टू इनफ होता है। बाकी पॉइंट्स लिखें, पॉइंट्स को एक्सप्लेन करें और वो गलती ना करें, पॉइंट्स लिख दिया, पॉइंट्स के अंदर हेडिंग लिख लिया, याद कर लिया, अंदर जो मर्जी लिख के आ जाएंगे, देखा जाएगा। भाई सही कंटेंट लिखिए, अच्छे मार्क्स आपके डेफिनेटली आएंगे। तो सभी बच्चों को मैं यही कहूँगा कि अच्छे से जाइए exam देने, जिनका BCom program sol का है। तो होपफुली आपको हेल्प मिला होगा। ये सारी चीज़ें लेके जाएं exam में, भूले ना, अच्छे से तैयारी कर रखी होगी आपने, नहीं करा तो और भी करिए मेहनत। Thank you so much. और फिर मैं आपको एक न्यू वीडियो और किस तरीके से exam में स्ट्रेटेजी बनाई जाए, कैसे पेपर दें और एक लिमिटेड टाइम पे ख़त्म करें, उसके लिए मैं वीडियो लाऊंगा। अभी मैं इससे भी बात करता हूँ। चलिए ठीक है।